क्या हाल चल रहे हैं Crypto के, बिटकॉइन के, बात करने वाले हैं और वेलकम है आप सभी का आज की इस वीडियो में। और आज की वीडियो बड़ी स्पेशल, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। क्यों? क्योंकि बिटकॉइन के जो लेवल्स हैं वो आप देखेंगे तो अड़सठ हज़ार sixty eight thousand six hundred and ninety two के लेवल्स पे आ चुके हैं। और अगर मैं थोड़ा मंथली चार्ट पे चलूँ तो बिट बिटकॉइन अपने नए ऑल टाइम हाई से ज़्यादा दूर नहीं है। बिल्कुल यहाँ पे 200-300 डॉलर की दरकार रह गई, लेकिन क्या हुआ, थोड़ा सा एक गेम हो गया लिक्विडेशन का। आप देखेंगे पैंसठ हज़ार तक, अड़सठ हज़ार छः सौ से पैंसठ हज़ार तक बिटकॉइन के लेवल गिर गए। और ये ज़रूरी था। आप देखो, जब मार्केट नए ऑल टाइम हाई को छूने वाली हो तब गेम सबसे ज़्यादा होता है, और एक बार तो गेम बनता है। ये फर्स्ट बार गेम हुआ है नए ऑल टाइम हाई को हिट करने से पहले। और लिक्विडेशन क्या हुआ है कि यहाँ पे जो लॉन्ग्स के ट्रेड लग रहे थे कि अब नया ऑल टाइम हाई लग जाएगा, उनको लिक्विडेट किया और बिटकॉइन ने छब्बीस तीस मिलियन डॉलर के लिक्विडेशन कर दिए इस इस छोटे से डंप से, है ना। छोटा तो नहीं है लेकिन दो तीन हज़ार डॉलर का प्राइस गिरा और अच्छे खासे लिक्विडेशन हुए बिटकॉइन के साथ साथ बहुत सारे Crypto ने लॉन्ग्स वालों को अच्छा खासा झटका दे दिया यहाँ पे इन लेवल्स के ऊपर। तो अभी फ़िलहाल बिटकॉइन मेंटेन है एक गेम करने के बाद कहाँ पे sixty six thousand three hundred dollar पे, छियासठ हज़ार तीन सौ पे बने हुए हैं। तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, लेकिन आपको भी अलर्ट रहना पड़ेगा। अगर आप ट्रेड ले रहे हैं तो प्रॉफिट मिल रहा है तो उसको बुक कर लीजिए, ठीक है। और क्योंकि होल्ड करने का ज़्यादा यहाँ पे आप वो मत कीजिए, क्योंकि ऐसे टाइम पे जो मार्केट ऐसी सिचुएशन में चल रही है जहाँ से कभी भी कुछ भी हो सकता है। न्यू ऑल टाइम हाई लगाने के बाद फिर से डंप आ सकता है ना। तो पंप और डंप वाली जो चीज़ें हैं ना वो इस लेवल पे कहीं ज़्यादा दिखेंगी। और जब नया हाई लगा लेगा तब भी डंप आ सकता है, क्विक डंप, और है ना लिक्विडेट करके फिर ऊपर पंप आ सकता है। तो ऐसे पंप डंप वाले सिनेरियो अब हम ज़्यादा देखेंगे कुछ दिन, जिससे क्या होगा, शॉर्ट्स वाले भी लिक्विडेट होंगे और लॉन्ग्स वाले भी। तो प्रॉफिट जहां मिल रहा है आप बुक कर लीजिए, उसको होल्ड वेट ना करिए, चाहे कम लेवरेज लीजिए लेकिन उसको बुक कीजिए, है ना। तो अभी फ़िलहाल छियासठ हज़ार तीन सौ पे बिटकॉइन ट्रेड कर रहा है। तो वो ऐतिहासिक पल अब ज़्यादा दूर नहीं है जब बिटकॉइन आपको सत्तर हज़ार बहत्तर हज़ार, है ना, क्योंकि नया हाई लगेगा तो हमारा जो टारगेट है वो सत्तर हज़ार का है पहला, तो उसके बाद सेवेंटी टू भी है, और हाई लेवल जो है मे बी पिचहत्तर हज़ार तक इस महीने चले जाएं, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा। तो ये टारगेट्स हिट हो सकते हैं नए ऑल टाइम हाई के साथ बिटकॉइन। तो सबसे पहले बात करेंगे Shiba Inu की। Shiba Inu का पंप आप देख रहे हैं इस टाइम पे, ये कुछ लेवल्स हैं Shiba Inu के जो अभी चल रहे हैं। 45% आ चुका है, 100 तक पहुंच गए थे मॉर्निंग में। जो हाई लगाए हैं Shiba Inu ने चार ज़ीरो के साथ 45 के लगाए हैं, ठीक है।
आप देखो पिछले कुछ दिनों से क्या ही भयंकर पंप किया, ये एक शार्प पंप है, ये धीरे धीरे आने वाला पंप नहीं है। आप देखो यहाँ पे एक बेस तैयार हुआ और ठीक पंप करने से पहले हमने प्रेडिक्ट कर लिया था, आपके साथ शेयर भी कर लिया था। जिन लोगों ने डेफिनेटली इन्वेस्ट किया होगा वो 338% देख चुके होंगे Shiba Inu का, क्योंकि इतना तो पंप आ ही चुका है। और अभी थोड़ा सा क्या हो सकता है कि अगर हम सिक्स आवर के टाइम फ्रेम पे चलें, थोड़ा सा यहाँ पे करेक्शन हल्का फुल्का छः घंटे आठ घंटे या बारह घंटे कुछ हो सकता है, थोड़ा हल्का फुल्का करेक्शन रहे। उसके बाद क्या टारगेट आप लेके चल सकते हैं कि थोड़ा सा करेक्शन मीन्स यहाँ पे zero point four time zero thirty eight के लेवल है, maybe Shiba Inu zero point four time three three के लेवल दिखा दे या थ्री जीरो तक के भी लेवल दिखा दे। उसके बाद क्या होगा, सीधा प्राइस कहाँ तक जा सकता है, zero point four time zero five का टारगेट, ये टारगेट रहेगा। तो लेकिन उससे पहले थोड़ा सा आप देख रहे हैं ये कैंडल थोड़ी रेड में आती दिख रही है, तो छः घंटे की है इसकी क्लोजिंग हमको मिलेगी कब, इवनिंग में फाइव थर्टी पी एम के ऊपर। तो हो सकता है छः बारह घंटे थोड़ा आराम करे, करेक्शन वाले लेवल्स रहें, थोड़े इन्हीं लेवल्स पे ट्रेड करे, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री से फोर टाइम थ्री से लेके फोर तक के अंडर है ना। तो फोर्टी टू परसेंट अभी ग्रीन में बना हुआ है Shiba. तो बिल्कुल ऐसे टाइम पे ना Crypto में वॉलेटिलिटी ज़्यादा है और यही रीज़न आप देखो लॉन्ग्स वालों के लिक्विडेशन हुए। तो पिछले 24 घंटे में crypto futures market witness over 550 million dollar in losses in the last 24 hour, जिसके अंदर लॉन्ग्स वालों के लिक्विडेशन ज़्यादा हैं और टोटल लॉन्ग शॉर्ट के लिक्विडेशन 550 मिलियन डॉलर के हैं। मतलब 550 मिलियन डॉलर मार्केट ले गया है जो लॉन्ग्स और शॉर्ट्स के ट्रेड लगे हुए थे, ठीक है। इतनी ज़्यादा यहाँ पे गेम हुआ है। तो पिछले अगर मैं तीन चार महीने का हाल देखूं, अक्टूबर से ही पूरा प्री प्लान यहाँ पे तैयार था वेल्स का, इंस्टीट्यूशंस का। अक्टूबर से मार्केट को पंप करना इन्होंने शुरू किया। मार्च, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी थोड़ा सा करेक्शन वाला हो गया, गेम वाला हो गया because of bitcoin ETF approval. उसके बाद फरवरी में पूरी कसर निकल गई जनवरी की भी, क्योंकि बीस हज़ार डॉलर अकेला बिटकॉइन बढ़ गया फरवरी मंथ में। तो आप देखो प्राइस बिटकॉइन का अड़सठ हज़ार छः सौ तक हुआ है और this whale receive 175 million USDT from Tether Treasury in the past two hour and deposit it to exchanges. और Cumberland has injected 3.2 billion dollar USDT in the market since October 20. 20 अक्टूबर से अगर देखो तीन बिलियन डॉलर इस इंजेक्ट किया है, मतलब किस तेज़ी से बिलियंस ऑफ डॉलर आया है, किस किस वेल की तरफ से आया है, कहाँ कहाँ से आया है। तो सबने कहीं ना कहीं जो वेल्स हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं, इनके सबके फंड्स तैयार थे, बस अक्टूबर का वेट हो रहा था और बिलियंस ऑफ डॉलर तब से लेके अब तक आ चुका है, क्योंकि मार्केट कैप 2.5 ट्रिलियन डॉलर की हो गई है और बिटकॉइन 1.3 ट्रिलियन डॉलर का हो गया है। तो पूरा Crypto Market अभी 2.48 ट्रिलियन डॉलर का बना हुआ है। 2% की आ, मार्केट में तेज़ी है। छियासठ हज़ार छः सौ पे बिटकॉइन इस टाइम पे चल रहा है, तीन हज़ार छः सौ इथीरियम भी सैंतीस सौ डॉलर के लेवल आसपास चल रहा है और चार हज़ार डॉलर का टारगेट हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। लेकिन बड़ा इंटरेस्टिंग यहाँ पे डॉज कॉइन और शिबा इनू को देखना है। जी हाँ, अब वो टाइम नज़दीक आ रहा है, मामला इंटरेस्टिंग ऑलरेडी है। वो टाइम नज़दीक है कि डॉज कॉइन तो फ्लिप होगा, नंबर वन की कुर्सी डॉज कॉइन की जाएगी, इसमें कोई डाउट नहीं है। बस elon musk कोई ट्वीट ना करें बड़ा, ठीक है, क्योंकि अगर आ गया तो डॉज कॉइन की कीमतें बढ़ जाएंगी। लेकिन क्या हो सकता है अगर डॉज कॉइन फ्लिप होगा तो मे बी एडीए कार्डानो भी फ्लिप कर दे शिबा इनू। अगर ये भी फ्लिप हो जाता है, यूएसडीसी भी फ्लिप हो सकता है मार्केट कैप, क्योंकि अगर आ, ऐसा होता है, क्योंकि और अगर थोड़ी और तेज़ी आ जाती है एक्सआरपी में, आ, मतलब शिबा इनू में, तो एक्सआरपी भी फ्लिप हो सकता है। लेकिन एक्सआरपी को अभी हम नहीं देखेंगे क्योंकि एक्सआरपी अभी सोया हुआ है। जब एक्सआरपी जागेगा तो डेफिनेटली इसकी मार्केट कैप भी कहीं ज़्यादा बढ़ जाएगी। लेकिन हम जो पॉसिबल सिनेरियोज देख पा रहे हैं, शिबा इनू अगर थोड़ा और अच्छा तेज़ी दिखाता है, मतलब zero point four time zero five के लेवल, ठीक है, और सिक्स की ये लेवल दिख सकते हैं और दिखने चाहिए, क्योंकि तभी दिखेंगे तभी ये सब पॉसिबल हो पाएगा। और शिबा इनू की जो रैंक है वो हमको सात पे आती हुई दिख सकती है। मतलब जो आज यूएसडीसी चल रहा है यहाँ पे आपको अगले कुछ दिनों में, मे बी कल तक, परसों तक, कभी भी कुछ भी हो सकता है। तो हम जो देख रहे हैं शिबा इनू की आने वाले टाइम में रैंक वो टॉप टेन के अंदर देख पा रहे हैं, और कितने नंबर पे, सात नंबर पे। और पॉसिबल ये भी हो सकता है कि अगर और कुछ बड़ा हो जाए तब तक एक्सआरपी पंप नहीं करता, तो एक बार एक्सआरपी को भी फ्लिप कर सकता है। तो छः सात नंबर पे शिबा इनू की रैंक हम जल्दी देखने वाले हैं और डॉज कॉइन होगा शिबा इनू से पीछे। ये पिक्चर आने वाले टाइम में दिख सकती है। तो एक बार पहले I think 36 billion dollar crypto बाजार में आया था, जब बिटकॉइन ने इकसठ बासठ चौंसठ हज़ार तक के हाई लगा दिए थे। अगर आप अब पीछे चलेंगे कुछ दिन, अभी चौंसठ हज़ार रिसेंटली हाई लगा रखा था, तब जो तेज़ी मार्केट में आई थी वो 36 बिलियन डॉलर मार्केट में आने पे आई थी। लेकिन आ, कल और आज अगर आप देखें सिक्सटी एट थाउजेंड डॉलर के आए हैं, तो पिछले 24 घंटे में Crypto Market में जो मनी आया जो आ, वो आया 48 बिलियन डॉलर, तकरीबन तकरीबन 50 लगा लीजिए, लेकिन 48 बिलियन डॉलर का जो ये वॉल्यूम आया है ये बता रहा है कि highest capital inflow since October 2021। अक्टूबर 2021 में ये लेवल्स, ये चीज़ें हमको देखने को मिली थी और उसके बाद फिर से वही पिक्चर। कल जो पैसा आया वो जो 36 बिलियन डॉलर आया था, चौंसठ हज़ार पे लेके गया था, उससे भी कहीं ज़्यादा था। तो खूब सारा वॉल्यूम, खूब सारा पैसा कल 24 घंटे में Crypto Market में आया। रिजल्ट आपने देखा, bitcoin, Shiba Inu, crypto, meme coin सब अच्छे पंप हुए। और सबसे ज़्यादा I think volume जो रहेगा वो मीम Crypto में रहेगा, क्योंकि मीम Crypto में भी बहुत ज़्यादा वॉल्यूम आया। Shiba Inu की बात कर लूँ तो वो भी तकरीबन तकरीबन पंद्रह, I think बारह तेरह बिलियन डॉलर पे चल रहा था और पच्चीस तक वो पहुंच गया। तो बारह तेरह बिलियन डॉलर तो Shiba Inu में अकेले में आया है, है ना। तो ये कुछ रिजल्ट रहे हैं वॉल्यूम्स के पिछले लास्ट ट्वेंटी फोर आवर में Crypto Market के अंदर। तो फरवरी मंथ बहुत बड़ा मंथ रहा है आ, Crypto Market के लिए, बहुत बड़ा महीना रहा है। क्यों? बीस हज़ार डॉलर बढ़ना बहुत बड़ी बात है और मोर देन 69,000 BTC, 69 के करीब का ही हाई है और इतने ही बिटकॉइन विड्रॉ हुए हैं एक्सचेंजेस से और कितने गए हैं 3.6 बिलियन डॉलर के, मतलब तकरीबन तकरीबन सत्तर हज़ार बिटकॉइन को विड्रॉ भी किया गया एक्सचेंजेस के ऊपर से। रिजल्ट ये आया कि बीस हज़ार डॉलर प्राइस बढ़े फरवरी मंथ। तो अगर आपने अभी तक हमारा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, ज्वाइन ज़रूर कीजिए, क्योंकि जो भी इम्पोर्टेंट, जो भी इमरजेंसी अपडेट्स होते हैं वो टेलीग्राम पे सबसे पहले मिलते हैं। तो अगर हम बिटकॉइन की बात करें तो अगली जो अपडेट है वो कहीं ना कहीं थोड़ी सी अच्छी और Good News है, मायने बहुत अच्छे हैं कि bitcoin hold above a massive support wall with one million addresses buying over six seven, uh, six lakh seventy one thousand BTC within the price range of sixty thousand dollar से लेके सिक्सटी टू थाउजेंड डॉलर। आप देखो एक मिलियन एड्रेसेस, छः लाख बिटकॉइन यहाँ पे ऑलरेडी जो है buying over six lakh seventy one thousand BTC, किस रेंज के अंदर? साठ हज़ार से लेके बासठ हज़ार की रेंज में। कितना ज़्यादा Support है, मतलब इन लेवल्स पे भी ख़रीदा जा रहा है। और माइक्रो स्ट्रेटजी भी यहाँ पे कुछ शेयर्स की सेलिंग की तैयारी है 600 मिलियन डॉलर, अभी हमने मॉर्निंग में डिस्कस किया था। तो अभी बिटकॉइन और ख़रीदे जाएंगे माइक्रो स्ट्रेटजी की तरफ से भी। तो ख़रीदारी का जो दौर है ना वो अभी भी चल रहा है, क्योंकि टारगेट अभी भी पेंडिंग है, एक लाख डॉलर यहाँ पे अभी भी पेंडिंग है।
नेक्स्ट अपडेट भी आ रहा है शिबा इनु को लेके। अभी जो लेवल है शिबा इनु के zero point four time zero three eight के लेवल पे चल रहा है इस टाइम पे। और this trader spent one point five Ethereum यानी दो हज़ार पाँच सौ इक्कीस dollar to buy forty nine billion Shiba Inu one point nine million dollar के इन 2021 2021 में यहाँ पे ख़रीदे थे। कितने के? One point one point nine million dollar अब करंटली हो गया और कितना लगाया था? 2521 तो 2521 अगर हम देख लें ऑलमोस्ट दो लाख रुपए हो गए करीब करीब और दो लाख रुपए के शिबा इनु खरीदे गए थे यहाँ पे और 1.93 मिलियन डॉलर, समझ रहे हो? मतलब यहाँ पे मामला पहुँच चुका है 16-17 करोड़ रुपए का, है ना? 16 करोड़ यूँ लगा लीजिए। और after 2.6 years of staking he withdrawal all 40 billion dollar Shiba Inu 1.58 million dollar के and deposit it into Coinbase 30 minute ago, and if he sell he will make 1.5 million dollar, a gain of 628x। तो कितनी बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि स्टेकिंग के ऊपर यहाँ पे लगे रहे ढाई साल और जो रिटर्न मिला है वो आप देखिए 2521। भैया Crypto Market में ना अगर आप होल्ड कर सकते हो, सब्र रख सकते हो, तो ये मार्केट आपको इतना दे सकता है जितना आप एक्सपेक्ट इमेजिन भी नहीं कर सकते। बस होल्ड और पेशेंस वालों को सर, सर आंखों पर बिठा के रखता है ये मार्केट, बाकी जल्दबाजी वालों को तो सफाया कर देता है। ये सबसे बड़ा एग्जाम्पल है कि भैया 2500 लगाया और 1.98, ये कोई पहली पिक्चर भी नहीं है। Crypto Market से छोटे से बड़े रिटर्न बहुत सारे बन चुके हैं, बहुत सारे ट्रेडर्स ने बनाए हैं और बन रहे हैं और आगे भी बनते रहेंगे। ऐसी स्टोरीज हम कवर करते रहेंगे। तो ये एक शिबा इनु की भी पावर है, सिर्फ स्टेकिंग का मामला यहाँ पे और मिलियंस ऑफ डॉलर का प्रॉफिट। नेक्स्ट अपडेट है फ्लॉकी इनु को लेके। फ्लॉकी इनु के टीवीएल अभी 400 मिलियन डॉलर को हिट हुए थे और अब ये नंबर 526 मिलियन डॉलर तक पहुंच गया है। तो ये नंबर जो बढ़ रहे हैं, प्राइस तो बढ़ा ही है, लेकिन ये नंबर जो बढ़ रहे हैं ये बता रहे हैं कि फ्लॉकी इनु का मार्केट के अंदर एक रुतबा कहीं ना कहीं कायम हो रहा है मीम Crypto की लिस्ट में, ठीक है। और Floki reaches ecosystem TVL of 526 million dollar, another record high. तो ये टीवीएल का एक और रिकॉर्ड हाई, अभी हमने कल परसों ही डिस्कस किया था 400 मिलियन डॉलर, 126 मिलियन डॉलर और आ चुका है। और फ्लॉकी स्टेकिंग की बात करें 389 मिलियन डॉलर और फ्लॉकीफाई लोकर की अगर हम बात करते हैं तो 136 मिलियन, टोटल हो गया 526 मिलियन डॉलर का टीवीएल। लास्ट एंड फाइनल बात करेंगे फियर एंड ग्रीड इंडेक्स की। बिल्कुल फियर एंड ग्रीड इंडेक्स का मीटर 90 पे पहुंच चुका है आज।
तो अभी हमने कुछ बात की थी ग्रीड की, एक्सट्रीम ग्रीड की, कि लालच वाला जो माहौल है मार्केट में वो ज़्यादा है। अभी रिसेंटली था अस्सी पे, लेकिन अब चरम से भी ज़्यादा चरम के ऊपर पहुंच गया है। क्या? Fear and greed, extreme greed के ऊपर चल रहा है मीटर नब्बे का। और ये अब तक का अगर हम देखें फरवरी 2021 के बाद वाला हाई लेवल है फियर एंड ग्रीड इंडेक्स का। मतलब मार्केट में जो है ग्रीड हो रहे हैं सब, और ज़रूरी है बिल्कुल मार्केट जब ऊपर जाएगी तो ग्रीड होंगे, लेकिन इस टाइम पे वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा रहती है, आपको अलर्ट भी रहना पड़ेगा। न्यू ऑल टाइम हाई लगा के बिटकॉइन पंप डंप वाले गेम कर सकता है, इमीडिएट एक्शन रहेंगे सब, तो उससे आपको बच के रहना है, अलर्ट रहना है, ठीक है। बाकी जो अपडेट रहेंगे वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा, कोई भी क्वेश्चन कोई भी सवाल है तो पूछिएगा, और नेक्स्ट वीडियो किस पे होना चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, जो भी इमरजेंसी अपडेट होते हैं सबसे पहले वहाँ मिलते हैं, ज्वाइन कीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।